रिसेंटली china के टॉप नेवल साइंटिस्ट ने यह क्लेम किया है कि china एक स्टार वॉर्स टाइप की सुपर शिप बनाने वाला है। ना ये ऐसा नहीं है कि अंतरिक्ष में उड़ेगी, सिंपली इसका मीनिंग ये है कि इसका साइज बहुत बड़ा होगा, ये एक अल्टीमेट एयरक्राफ्ट कैरियर होगा। एक्चुअली china के साइंटिस्ट का मानना यहाँ पर यह है कि बहुत सारे एयरक्राफ्ट कैरियर्स की ताकत सिर्फ इस एक एयरक्राफ्ट कैरियर में होगी और उसके अलावा इस एयरक्राफ्ट कैरियर को न्यूक्लियर एनर्जी से चलाया भी जाएगा। ना इस टाइप का जो आइडिया है ना, थोड़ा बहुत ऐसा ही आइडिया जापान को आया था दूसरे विश्व युद्ध में, जब जापान ने एक बैटलशिप बनाई थी यामाटो के नाम से। हालांकि ये बैटलशिप फेल कर गई थी और अमेरिका ने इसको डुबा दिया था, मगर आज भी आप देखो किसी भी देश ने इतनी बड़ी बैटलशिप नहीं बनाई जो जापान बना के बैठ गया था नाइनटीन फोर्टीज में। और अगर आप सोच रहे हैं कि इतनी भारी भरकम शिप्स बनाने का पॉइंट क्या है, तो देखिए ईस्टर्न एशिया में ना एक कल्चर है इनका कि बिल्कुल इंटिमिडेट कर दो ओपोनेंट को, मतलब डरा दो उसको, उसके सामने एक इतना बड़ा ओपोनेंट खड़ा कर दो कि वो बिल्कुल डिमोरलाइज हो जाए। तो ये भी china का आप कह लीजिए यामाटो जैसा एक्सपेरिमेंट है।